हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका इस वीडियो में। आज हम इस वीडियो में अर्थशास्त्र का जो हम लोग फोर्थ अध्याय देख रहे हैं उसका नेक्स्ट क्वेश्चन कंटिन्यू करेंगे, जो कि दोनों क्वेश्चन अपने आप में बहुत अच्छे हैं। एक है कि मेरा mandi ka asar bharat पर क्यों पड़ा, उसके बाद हम मेरा जो नेक्स्ट क्वेश्चन है वो है कि seva kshetra पर संक्षिप्त टिप्पणी हमको लिखना है कि seva kshetra क्या होते हैं। तो दोनों क्वेश्चन अपने आप में बहुत अच्छे हैं, एक लघु उत्तरीय प्रश्न है और एक दीर्घ उत्तरीय प्रश्न है। तो दोनों क्वेश्चन को हम बारीकी से देखते हैं और बहुत ही इजी वे में हम आपको समझाएंगे ता-, ताकि आपको बहुत ज़्यादा रटने की ज़रूरत ना पड़े और आपके माइंड में सेटअप रहे, ताकि आप एग्ज़ाम में अच्छे तरीके से लिख के आए और आपको पूरा में पूरा मार्क मिले। जैसे पाँच नंबर का है तो पाँच में पाँच नंबर आपको ज़रूर मिलेगा। तो आप अंत तक मेरे साथ जुड़े रहिए, आपको बहुत अच्छे नंबर आने वाले हैं। तो चलिए हम लोग स्टार्ट करते हैं वीडियो को और हम अपना फर्स्ट क्वेश्चन देखते हैं और इसके बाद हम अपना पांचवा अध्याय स्टार्ट करेंगे। ये मेरा फोर्थ अध्याय समाप्त हो जाएंगे। इस-, इसका जितने भी एनसीईआरटी क्वेश्चन थे, जो भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन थे, सारे क्वेश्चन हम देख चुके हैं। तो चलिए जानते हैं फर्स्ट क्वेश्चन में कि mandi ka asar bharat में क्यों पड़ा। mandi मतलब हम कह सकते हैं उन्नीसवीं शताब्दी, उन्नीसवीं शताब्दी में यूरोप कंट्री में कह सकते हैं, यूरोप देशों में बहुत ज़्यादा mandi आ गया था। ऐसा हुआ ना कि जब उपनिवेश का दौर चल रहा है कि सब कंट्री एक दूसरे पर उपनिवेश कर रहा था कि मतलब यहाँ पे व्यापार अलग-अलग देशों में जाके व्यापार करते थे, तो इसी होड़ में यूरोपीय कंट्री जो थे वो मैन्युफैक्चर मतलब कह सकते हैं कि उत्पादन बहुत ज़्यादा कर लिया था। जितना बिक्री नहीं था उससे ज़्यादा उत्पादन हो चुका था। इस कारण से mandi का दौर आ गया, क्योंकि जब उत्पादन ज़्यादा हो जाएगा और लेने वाला कोई नहीं रहेगा तो वो पड़ा ही रहेगा, तो उसी को हम क्या बोलेंगे, mandi बोलते हैं। तो इससे हमारा देश भी अछूत नहीं रहा, क्योंकि हमारा देश भी उस समय में अंग्रेज़ों का उपनिवेश था। यहाँ पे अंग्रेज़ का शासन चलता था। जब आठवीं शताब्दी हम उन्नीसवीं शताब्दी कह सकते हैं अठारह सौ ईस्वी में थे, तो यहाँ पर भी इनका मतलब बहुत ज़्यादा, वैसे बहुत ज़्यादा प्रभाव तो नहीं पड़ा, लेकिन भारत में भी mandi का असर देखने को मिला था। mandi का असर भारत में बहुत ही कम पड़ा। इसका कारण यह था कि भारत का जो पूंजी बाजार था बहुत मजबूत अवस्था में था। जो भारत के जो पूंजी बाजार थे वो अच्छे स्थिति में थे, उम, सेल्फ डिपेंडेंट है, बहुत ज़्यादा खराब नहीं थे। इस वजह से भारत पे जो था mandi का असर बहुत ज़्यादा नहीं पड़ा। यहाँ के इंजीनियर बाह्य स्रोती, वर्ष ने बाह्य स्रोती यहाँ पे लिखना था, बाह्य, बाह्य स्रोती का मतलब होता है कि जो दूसरे देशों से पैसा लेते, मतलब दूसरे जगह से जो आते हैं उसी को हम क्या बोलते हैं, बाह्य स्रोती। तो वही लिखा हुआ है कि यहाँ के जो इंजीनियर्स थे वह बाह्य स्रोती बने हुए थे। विदेशी, विदेश में इनकी सेवा की काफ़ी मांग, विदेश में इनकी सेवाओं की बहुत ज़्यादा मांग थी। सूचना प्रौद्योगिकी में भी आज भारत बहुत आगे हैं, मतलब कह सकते हैं कि बहुत ज़्यादा आगे हैं सूचना प्रौद्योगिकी में भी। इसलिए हमारे कंट्री का ही बहुत ज़्यादा नासा और भी जैसे रिसर्च कंपनी है उसमें बहुत ज़्यादा भारत का देखने को मिलते हैं। हमारी आधारभूत संरचना कमज़ोर होने के बावजूद भी वर्तमान में mandi का असर भारत पर हमारे जो आधारभूत संरचना था बहुत अच्छे नहीं है, क्योंकि जो विकसित देश है उससे अच्छा नहीं है। हमारा देश तो अभी विकासशील है, उसके बावजूद भी हमारे देश पर मंदी का असर बहुत ज़्यादा नहीं पड़ा था। तो ये लघु उत्तरीय प्रश्न था, ये दो नंबर में आपसे पूछे जाएंगे। तो इतना शब्द आपके लिए सफिशियंट है और हमने आपको सारे चीज़ बता दिए। उसके बाद हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन जाते हैं, जो कि लघु ल हम कह सकते हैं दीर्घ उत्तरीय प्रश्न है, जो कि पाँच नंबर में आपसे पूछे जाएंगे। तो इसको आपको अच्छे तरीके से कवरअप करके लिखना है और बहुत अच्छे क्वेश्चन है। यह क्वेश्चन अभी तक में बहुत बार पूछा जा चुका है। तो चलिए हमको, हम इसको बहुत ही इजी वे में बताने का आपको प्रयास करते हैं। तो मेरा क्वेश्चन है कि seva kshetra per tipni likhe कि seva kshetra क्या होता है। जैसे कि हमने बताए थे कि दो ऐसे कि अर्थव्यवस्था होते थे, तीन क्षेत्र में बांटा गया था। क्या, एक था seva kshetra, एक था औद्योगिक क्षेत्र, एक था कृषक क्षेत्र। जो कि seva kshetra किस में आते थे, तो तृतीय क्षेत्र में आते थे। जैसे तीन क्षेत्र में बांटा गया था, प्रथम क्षेत्र, द्वितीय क्षेत्र और तृतीय क्षेत्र में हमने स्टार्टिंग में ही बताए थे। तो seva kshetra तृतीय क्षेत्र का ही भाग था। तो seva kshetra एक व्यापक क्षेत्र है। सेवा का मतलब होता है सेवा देना, रोजगार देना। सेवा एवं रोजगार एक ही सिक्के के दो पहलू है। मतलब सेवा देना या रोजगार देना एक ही सिक्के का हम कह सकते हैं कि बात एक ही है, एक ही सिक्के के दो पहलू है। जैसे कि कृषि क्षेत्र में हो या उद्योग के क्षेत्र में हो या सभी क्षेत्रों में सेवा के लिए मानव संसाधन की आवश्यकता पड़ती है। जैसे कृषि क्षेत्र ही ले लीजिए, उद्योग का क्षेत्र ही ले लीजिए या कोई अदर क्षेत्र ले लीजिए, सभी क्षेत्रों में मानव संसाधन मतलब मानव के द्वारा संचालित करने की आवश्यकता पड़ती ही है। चाहे वो कितना भी हाईटेक क्यों ना हो जाए, तो कोई भी चीज़ को ऑपरेट करने के लिए तो मानव की ज़रूरत पड़ती ही है। भारत में सकल घरेलू उत्पाद 50% seva kshetra यहीं से प्रदान करता है। मतलब सकल घरेलू उत्पाद हम कह सकते हैं जो छोटे उद्योग होते हैं वो उसे हम सकल घरेलू उत्पाद बोलते हैं। वो सकल घरेलू उत्पाद 50% मतलब आधा आधा जो योगदान होता है वह seva kshetra के कारण ही होता है। उसमें जो अपने लोग जो अपनी सेवाएं देते हैं उसी के कारण यह 50% क्या होता है, सफल हो पाता है सकल घरेलू उत्पाद। seva kshetra, seva kshetra के विस्तार के लिए शिक्षा का प्रसार आवश्यक है। किसी भी चीज़ को मतलब अच्छे करने के लिए, डेवलप करने के लिए या कह सकते हैं उसे अच्छे तरीके से चलाने के लिए क्या चीज़, शिक्षा का प्राथमिकता दिया जाता है, उसका प्रसार क्या होता है, आवश्यक होती है। शिक्षा का अर्थ होना चाहिए कि शिक्षा प्राप्त कर छात्र किसी भी काम में निपुण हो जाए। ऐसा नहीं कि शिक्षा प्राप्त करिए सिर्फ गवर्नमेंट जॉब ही या किसी भी क्षेत्र में जाइए आप उस, उस क्षेत्र में आप क्या हो, निपुण हो, अच्छे से उस क्षेत्र में काम कर सकते हैं, कर सकते हो तो वह क्या कहलाएगा, अच्छे शिक्षित कहलाएगा या अच्छा शिक्षा माना जाएगा।
जो केवल साक्षर बनकर ही नहीं, जैसे कि ऐसा नहीं कि मतलब कि शिक्षा ले लिया सिर्फ साक्षर के नाम, यहाँ नाम लिखने आ जाता है, सिर्फ साक्षर के नाम तक ही सीमित है और कोई वर्क उससे आता ही नहीं है। सिर्फ साक्षर बनकर पता नहीं सरकार उसे क्या बनाना चाहती है। जैसे कि अभी देख सकते हैं बिहार की तो शिक्षा व्यवस्था और भी ख़राब है। यहाँ साक्षरता की दर को बढ़ाया जा रहा है कि सभी लोग शिक्षित हो रहे हैं, लेकिन कुशल नहीं बन रहे हैं, कि मतलब किसी भी काम में निपुणता नहीं देखने को मिलती है। हो ये हो सकता है कि सरकार की जो असफलताएँ का कारण भी है, क्योंकि बहुत ज़्यादा चीज़ें हमारे जो स्कूल होते हैं उसमें व्यवस्थाएँ नहीं होती है, अच्छी टीचर की व्यवस्था नहीं होती है और लाइव की भी अच्छी व्यवस्थाएँ नहीं होती। इस कारण से अच्छे मतलब शिक्षा प्राप्त नहीं हो पाते, अच्छे कामों में कोई भी कामों में निपुण छात्र नहीं हो पाते हैं। यही दूसरी बात है कि अधिक अधिक से अधिक जीनियस बिहार से ही निकलते हैं। यह अलग बात है कि ज़्यादा से ज़्यादा जीनियस कहाँ से निकलते हैं, बिहार से निकलते हैं, लेकिन वह किससे, अपने प्रयास से, अपने बल पर निकलता है। ऐसा नहीं कि सरकार निकलते हैं, वह अपने बल पर निकलते हैं और अपने मेहनत के बल पे वह अच्छे करते हैं। ज़्यादा से ज़्यादा I S I P S तो आप जानते ही होंगे कि बिहार से ही बनते हैं। तो इसमें सरकार की बहुत ज़्यादा भूमिका नहीं है, सरकार ऐसा कोई फंडिंग भी नहीं करता है जिससे अच्छे हायर एजुकेशन की तरह उसे ज़्यादा प्रेरित किया जाए। तो आपने समझ गए कि सेवा क्षेत्र क्या होता है। सेवा मेनली किसी भी कार्यों में सेवा देना होता है। तो दोनों क्वेश्चन को हम देख लिए। अब हमारा जो नेक्स्ट होगा वो उसी पे हो गई कि रोजगार एवं सेवाएँ क्या होती है, तो हम उसको नेक्स्ट वीडियो में कवर करेंगे। तो अभी तक के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you. और आपका कम्युनिटी पोस्ट आप देखते रहिएगा, हर एक हम मतलब चैप्टर का हर एक ऑब्जेक्टिव को हम कम्युनिटी पोस्ट में दे देते हैं, जिसमें आपको ऑप्शन वाइज दिया रहता है कि आपका कौन सा सही है। जैसे हमने दांडी मार्च के बारे में ही लिखा था, तो उसके आप सब्सक्राइब करके रखे रहिएगा, तभी आपको वो सारे चीज़ों का पता चल पाएगा। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।